कवक एंड आनुवंशिकता से होने वाले रोगों को देखेंगे आज और उसकी कंप्लीट ट्रिक भी देखेंगे और उसमें कुछ एक छोटे मोटे पॉइंट्स भी होते हैं, उनको भी कवर करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे लो जिसमें भी GK का पोर्शन आता है, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये है कि हम देख रहे हैं कवक से होने वाले रोग कौन से हैं, डिसीज़ कॉज्ड बाय फंगस। तो इसका एक छोटा सा ट्रिक है, गंजा दामाद खाए फ्रूट। और यहाँ पर जो गंजा है वो गंजापन से, दामा है वो दमा से, दी, आ, दा है वो दाद से, यानी कि दा, दामाद जो है इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लिया है, और खाए को खाज से और फ्रूट को एथलीट फुट से, हाथी पाँव रोग से। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये पांच तरह के जो रोग हैं ये आपके होते हैं कवक से, यानी फंगस से, इसके अलावा और कोई नहीं होता। तो इसको आप अच्छे से याद कर लेना इस ट्रिक से। इसके साथ इसकी कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि गंजापन जो रोग है वो आपसे स्पेशली पूछा जा सकता है कि कौन से कवक से होता है, तो टीनिया कैपिटस नामक कवक से होता है। और गंजापन का मतलब ये है कि सिर के बाल झड़ जाते हैं, सिंपल सी बात है। दमा जो है, इस रोग का मुख्य कारण मनुष्यों के फेफड़े काम करना बंद कर देना है। दमा जो है अस्थमा हम कहते हैं, सांस की बीमारी, तो डेफिनेटली सांस की बीमारी फेफड़ों से ही कनेक्टेड होगी। दाद की बात करें, रिंग फॉर्म बन जाती हैं, तो यह एक संक्रामक रोग है और यह टच करने से फैलता है। इसमें त्वचा पर लाल रंग के गोले पड़ जाते हैं। खाद ये कैसा है, इसमें त्वचा में खुजली होती है बहुत ही। क्या होता है, ये जो आपको दाद मिलेगा ये कोई पर्टिकुलर एरिया पे होता है, और खाज जो है वो आपको पूरे शरीर पर फैलती हुई सी नज़र आती है और वो एक सफ़ेद धाग जैसा आपको दिखने लगेगा। एथलीट फुट, जिसमें पैर जो है वो हाथी के पैर के बराबर हो जाता है और त्वचा बहुत मोटी हो जाती है और कट फट जाती है, मतलब वो फूलने लग जाता है और आपको पैर देखने में ऐसा लगता है कि नॉर्मल पैर से ज़्यादा बड़ा हो गया है, हाथी के पाँव जैसा हो रहा है, तो इसको हम एथलीट फुट कहते हैं। इसके साथ आनुवंशिकता से होने वाले जो रोग हैं, यानी disease caused by genetic problems, वो हैं वर्णांधता, haemophilia, Klinefelter, Patau syndrome, Down syndrome and Turner syndrome. इसको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक है, वही क्लिप वही डॉट। तो वही क्लिप में वह वर्णांधता ही जो है haemophilia and haemophilia, and clip में क्ली जो है क्लीनेफेल्टर को, एंड पा जो है पटाउ सिंड्रोम, वही डॉट में डॉ जो है वो डाउन सिंड्रोम एंड ट जो है टर्नर सिंड्रोम को दिखाता है। तो ये छोटी सी वीडियो है जो आपके लिए दो से एक नंबर आपको कहीं ना कहीं प्रोवाइड करवा सकती है। एक जीवाणु से होने वाले रोग भी होते हैं जो मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा, उसके लिए प्रॉपर तरीके से हम हर एक लाइन को पढ़ेंगे और जितनी भी ट्रिक मैं यहाँ पर कर रहा हूँ उसको अच्छे से देख लो। Okay, thank you, good luck.